सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं Jrtutorials के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि इस प्लेटफॉर्म पे seventh, eight, nine, ten, eleven, twelfth हर क्लास के सभी वीडियो लेक्चर्स कंटिन्यू आ रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो गाइस प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आ रहा होगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड एक प्यारा सा कॉमेंट भी करो गाइस, क्योंकि देख रहे हो नई नई चीजें हम लोग हम लोग लेके आ रहे हैं गाइस। इसी के साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, मेरा एक ब्लॉगिंग चैनल इसका नाम प्रदीप गिरी ब्लॉग एंड एक दूसरा एजुकेशनल चैनल इसका नाम गिरी ट्यूटोरियल। सो गाइस वहां भी जाके प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना सपोर्ट दिखाइए। सो, दोस्तों जैसे आपको पता है कि आपने जैसा कहा था कि सर हमें log table नहीं आता, log table में मल्टीप्लीकेशन किस तरह से करते हैं, तो आपके सर ने ये सीरीज स्टार्ट कर दी है और बहुत बहुत अलग तरीके से स्टार्ट किया हुआ है, फुल एनिमेटेड। जितना हम ट्राई कर रहे हैं कि आपको बहुत अच्छा है, बहुत मजा आए। सो गाइस आज उसी सीरीज के तहत आज मैं लेके आया हूं कि log table के अंदर लॉगरिथम एंड Antilog, मतलब log एंड Antilog का यूज करके हम मल्टीप्लीकेशन कैसे एकदम सिंपल तरीके से कर सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं करते हैं हम स्टार्ट किया जाए। बोलू फटाफट स्टार्ट करो जल्दी। So how to use log and anti log table in multiplication, जो आज हमारा आज का टॉपिक है। Then इसके बाद हम बढ़ते गाइस एक क्वेश्चन लेते हैं, जो क्वेश्चन आपको दिख, आपको दिख रहा होगा आपके सामने स्क्रीन पे log table, जो मैं फिर से दिखाना चाहूंगा। log table एक बार कंटिन्यू बच्चों को दिखाया जाए। सो गाइस आपको देखो दस या मेरे ख्याल से ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव रुपीज का ये log table मिलता है, आप जाके खरीद लोगे। देखो आप अगर नाइन टेन इलेवन ट्वेल्थ में भी हो ना तो भी मैं जिस तरह से समझा रहा हूं ना, प्लीज गारंटी है कि अगर आप देख रहे हो वीडियो तो आपको पूरी तरह से ये समझ में आ जाएगा। इलेवंथ में पहुंचने से पहले आप बोलोगे यार प्रदीप सर का वीडियो देखा था, मुझे आ गया log table. सो गाइस आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है वैसा ही होता है हमारा लॉगरिथम टेबल, और एक log table और एक log होता है और एक Antilog होता है। तो गाइस दोनों का यूज करके हम मल्टीप्लीकेशन करते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं, एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेंगे तो आपको बहुत क्लियरली बहुत अच्छे समझ में आएगा। सो, बोलू क्या बोलते हो, Ready हो?
Yes sir.
आज मल्टीप्लीकेशन में आपको प्रॉब्लम हो रहा था हो रहा था ना, और उस दिन भाग गए थे, थ्री टू जा बोला तो फटाक से बताया, पर बड़ा नंबर बोला तो आप दे नहीं पाए।
हाँ सर। हाँ सर। हाँ हो रहा था।
तो आज के बाद बोलू अगर आपने मेरा वीडियो अच्छे से देख लिया ना तो पक्का गारंटी के साथ बोल रहा हूं आपको मल्टीप्लीकेशन बहुत अच्छे से आ जाएगा। सो गाइस चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक मैं लेता हूं एक एग्जांपल आपके सामने, आपके स्क्रीन पे एक एग्जांपल दिख रहा है। जो नंबर है हमारा, मान लो वेलोसिटी दिया हुआ है three thirty two point six four, मतलब फाइनल रिजल्ट हम कुछ आ, मैंने ऐसी जनरली ऐसे एक एग्जांपल ले लिया कि वेलोसिटी ऐसा दिया हुआ thirty two point six four into sixty two point six five into ninety six point two one ऐसा दिया हुआ है, और इसको हमें मल्टीप्लाई करके टोटल पूरा वेलोसिटी हमें फाइंड करना है मल्टीप्लाई करके। अब आपके दिमाग में टेंशन, सर इतना बड़ा नंबर यहाँ दो नंबर मल्टीप्लाई करने में हमारा दिमाग खराब हो जाता है और इतना बड़ा नंबर, क्या बोलते बोलू, टेंशन है कि नहीं है?
Yes sir, बहुत ज़्यादा।
सो गाइस अब करते हैं। सबसे पहले आपको नेक्स्ट स्टेप जो करना है, हमें करना है multiply log on both the side. Okay, सबसे पहले हम दोनों साइड क्या करेंगे, मल्टीप्लाई log दोनों साइड मल्टीप्लाई करेंगे। सो, अब पहला स्टेप यही है कि हम दोनों साइड log को मल्टीप्लाई कर रहे हैं। सो, फटाक से log को मल्टीप्लाई किया जाए। So log v equal to log thirty, फिर से हमने पूरे जो नंबर्स को जिसको हमें फाइंड करना है टोटल मल्टीप्लीकेशन करके टोटल एक नंबर फाइंड करना है, तो हमने दोनों साइड log को मल्टीप्लाई किया। अब गाइस आपको मैंने उस दिन बताया था कि कैरेक्टरिस्टिक किस तरह से फाइंड करते हैं, तो कैरेक्टरिस्टिक हर जो भी नंबर दिया हुआ है सबका कैरेक्टरिस्टिक फाइंड करेंगे, फिर उसको log table में देख के log फाइंड करेंगे, then anti log find करेंगे और फाइनल हमारा आंसर आ जाएगा। सो गाइस अब अगला स्टेप होगा हमारा कैरेक्टरिस्टिक का और प्लस log का। तो गाइस नेक्स्ट देखो थर्टी टू पॉइंट सिक्स फोर है, तो मैंने बोला था पॉइंट के पहले जितना भी डिजिट होगा, जितने भी डिजिट होंगे उसमें वन माइनस कर देना। तो थर्टी टू मतलब दो डिजिट है, टू डिजिट है, टू में से अगर वन माइनस किया तो हमारा कैरेक्टरिस्टिक कितना आ गया, वन, तो वन पॉइंट लिख दिया। अब जो गाइस टोटल नंबर है थर्टी टू, अब भूल जाओ, अब ऐसा दिमाग में मत रखो कि थर्टी टू पॉइंट सिक्स फोर लिखा है, अब ऐसा रखो कि थ्री टू सिक्स फोर लिखा हुआ है। अब ये थ्री टू सिक्स फोर को हमें देखना है log table के अंदर, किसके अंदर देखना है, log table के अंदर। तो फटाक से log सामने लाया जाए। सो गाइस अब आपको थर्टी टू कहीं ना कहीं लॉगरिथम टेबल, आप टेबल आप अगर आप जाके मार्केट से खरीद के आओगे तो आपको log table में दिखेगा थर्टी टू दिखेगा, नंबर थर्टी टू दिख रहा है, कहां है थर्टी टू, फटाक से दिखाया जाए, देखो थर्टी टू दिख रहा है। थर्टी टू के बाद आपको सिक्स कहीं दिख रहा होगा, ये देखो स्क्रीन पे सिक्स दिख रहा होगा, एकदम सीधे पे जहां आके वो मैच करता है वो नंबर को हमें उठा लेना है। कौन सा नंबर है, नंबर है बोलू कौन सा नंबर है, five one three two.
Five one three two,
So guys ये हमारा नंबर है फाइव वन थ्री टू। अब गाइस थर्टी टू और सिक्स तक हम पहुंच गए, सिक्स के बाद फोर भी है, आपको फोर लास्ट में दिखाई दे रहा है, तो ये फोर को आपको फाइंड करना मेन डिफरेंस के अंदर। मेन डिफरेंस में फोर कहां है, उसी लाइन में, उसी लाइन में गाइस अपने को चेक करना, उसी लाइन में सीधे आ जाओ, सीधे आ जाओ, सीधे आ जाओ, सीधे आ जाओ, पहुंच जाओ, पहुंच जाओ, पहुंच जाओ, पहुंच जाओ, पहुंच जाओ। कितना आ गया गाइस, फाइव। तो guys five one three two में जो हमने थर्टी टू का सिक्स देखा था तो फाइव वन थ्री टू आया था, और आगे वाला जो फोर है, फोर हमने किसमें देखा, मेन डिफरेंस में, और मेन डिफरेंस में कितना मिला, फाइव, तो फाइव को उसमें क्या करना है, ऐड कर देना है, और वो कितना हो गया, कितना हो गया बोलू, Five one three to.
five one three seven.
तो गाइस फर्स्ट हमने फाइंड कर लिया five one three seven. Okay, तो फटाक से लिख दिया जाए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। गाइस याद रखो log करने के टाइम अगर मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लीकेशन हट के वहां क्या हो जाता है, प्लस, क्या हो जाता है, प्लस। और then guys अब आपको पता है कि सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, कैरेक्टरिस्टिक। पॉइंट के पहले कितने नंबर है, पॉइंट का पहले दो डिजिट है, सिक्स टू मतलब टू डिजिट है, तो टू में से वन माइनस करेंगे तो कितना आएगा वहां, वन पॉइंट। अब गाइस जो सिक्स टू सिक्स फाइव है वो पूरे को हम log में देखेंगे, किसमें देखेंगे, log table के अंदर देखेंगे। तो सिक्सटी टू सबसे पहले बोलू सिक्सटी टू दिखाया जाए, सिक्सटी टू दिखाया गया, सिक्सटी टू की लाइन पूरी दिख गई। सिक्सटी टू के बाद सिक्स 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 हमें वर्टिकल लाइन देखना है, तो सिक्स वर्टिकल लाइन फटाक से बोलूं, और जहां दोनों आके कट हो रहे हैं वो कट वाला नंबर क्या है हमारा, seven nine six six, seven nine six. देखो सिक्सटी टू के बाद सिक्स पहुंच गए, अब लास्ट वाला हमारा क्या है, फाइव। सो गाइस फाइव हमें किसमें देखना है, मेन डिफरेंस के अंदर, तो फाइव के मेन डिफरेंस उसी वर्टिकल लाइन में फाइव देखना है, और जहां के कट हो रहा है सिक्सटी टू के लाइन में जहां कट हो रहा है वो नंबर कौन सा है, फोर। तो seven nine six six plus four बोलू कितना होगा, seven nine seven zero.
Seven nine
तो गाइस हमने लिख दिया सेवन नाइन सेवन जीरो। इसके बाद फटाक से उसको ऐड किया जाए। Then इसके बाद गाइस फिर से मल्टीप्लाई था, तो मल्टीप्लाई को हमने रिप्लेस किससे किया, प्लस से। याद रखो मल्टीप्लीकेशन के टाइम प्लस एंड डिवीजन के टाइम माइनस। वो डिवीजन का जब मैं बताऊंगा तो एक्सप्लेन कर दूंगा। फिर सबसे पहले हम लिखेंगे कैरेक्टरिस्टिक। पॉइंट के पहले कितना डिजिट है, टू टू डिजिट है, तो हमारा जो कैरेक्टरिस्टिक कितना होगा वो वन होगा, वन। फिर से हम नाइंटी सिक्स और टू वन, तो हम किसमें देखेंगे, log table में। तो फटाक से log table में देखा जाए, बोलू फटाक से नाइंटी सिक्स, नाइंटी सिक्स का पहले हॉरिजॉन्टल लाइन पूरा कंप्लीट, then इसके बाद टू वर्टिकल लाइन, फटाक से कहां कट हो रहा है, nine eight three two, nine eight three two, फटाक से गाइस नाइन एट थ्री टू। अब इसके बाद नाइंटी सिक्स के बाद टू पहुंच चुके हैं, अब देखेंगे वन और वन किसमें देखना है, मेन डिफरेंस के अंदर, तो वन मेन डिफरेंस कितना, जीरो जीरो। तो बोलू कितना होगा, बहुत हार्ड प्लस है, बोलू फटाक से बता, बोलू बता लोगे ये nine eight three two, nine eight three two.
nine eight three nine eight three two
तो गाइस नाइन एट थ्री, अब ये सबको हमें क्या करना है, प्लस करना है गाइस, सबको प्लस करो फटाफट। अब प्लस कर लोगे आप, हाँ बोलू फटाक से प्लस करके बता देंगे, बोलू कितना है, five point two nine three nine, ये प्लस करके आ गया।
five point
बट गाइस अभी तक हमें मल्टीप्लीकेशन का पूरा ये हमें log मिला है, अब हमें क्या करना पड़ेगा, एंटी log करना पड़ेगा। देखो प्लस इक्वल के उस साइड जाता है तो क्या होता है, माइनस, माइनस इक्वल के इस साइड जाता है तो प्लस होता है। तो उसी साइड से उसी तरह से जब log दूसरे साइड जाएगा तो ये हो जाएगा एंटी log. तो फटाक से log को दूसरे साइड लेके जाया जाए, बोलो फटाक से लेके जाओ, तो ये हो गया हमारा log का एंटी, और वो ब्रैकेट में पूरा आ गया है five point two nine three nine. Guys हमेशा याद रखो, अब हम देखेंगे एंटी log, और एंटी log में जितने भी डिजिट आपको दिखाई दे रहे हैं, एंटी log फटाक से लाया जाए, फटाक से anti log. So guys anti log में जितने भी डिजिट आपको दिख रहे हैं, देखो इसके पहले डायरेक्ट टेन इलेवन ट्वेल्व दिख रहा है, पर इसके अंदर का जो डिजिट आपको दिख रहा होगा पॉइंट, देखो पॉइंट के बाद वाले को नंबर को लेते हैं, तो इसके अंदर भी गाइस पॉइंट के पहला जो फाइव है उससे अभी लेना देना मत रखो, हमें पॉइंट के बाद वाला जो नंबर है ट्वेंटी नाइन थर्टी नाइन, इसी को हमें एंटी log के अंदर देखना। देखना सेम वैसा ही है, twenty nine three and nine, मतलब ट्वेंटी नाइन को पहले देखेंगे, then three को वर्टिकली देखेंगे, और जो नाइन है वो मेन डिफरेंस के अंदर देखेंगे। बट कहां का, पॉइंट के बाद वाला नंबर, पॉइंट के बाद वाला नंबर देखो एंटी log के अंदर देखोगे आप point twenty one, point twenty two, इससे हमें समझ में आ जाता है कि हमें पॉइंट के बाद वाले नंबर को उस एंटी log के अंदर देखना है। तो फटाक से गाइस पॉइंट के बाद ट्वेंटी नाइन, सबसे पहले ट्वेंटी नाइन किधर है, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन का हॉरिजॉन्टल लाइन पूरा देखा जाए। Then इसके बाद थ्री को हम कैसे देखेंगे वर्टिकली, कहां है थ्री, दोनों दोनों जो कंबाइन हो रहा है, कट हो रहा है, वो लाइन कौन सा है, वन नाइन सिक्स थ्री। इसके बाद जो नाइन है, बोलू क्या करेंगे, नाइन को किसमें देखेंगे, Main difference में, और कितना है आपको क्लियरली दिख नहीं रहा होगा, बट भोलू बता दिया कितना है, फोर।
Nine को mean difference. Four.
तो one nine six three plus four total कितना हो जाएगा, बोलू आप बताओगे मुझे।
One nine.
One nine six seven कितना होने वाला, वन नाइन सिक्स सेवन। तो फटाक से वन नाइन सिक्स सेवन लिख दिया जाए। अब अब बोलोगे सबसे पहले फिर से पीछे किया जाए, बोलू पीछे किया जाए, हमने प्लस करने पे वन नाइन सिक्स सेवन आ गया, वन नाइन सिक्स सेवन आ गया। अब बोलोगे सर आपने पॉइंट के बाद वालों को चलो एंटी log में देखा, पर वो जो फाइव है पॉइंट के पहले फाइव है, उसका क्या होगा, उसका क्या होगा। तो देखो मैं एकदम सिंपल तरीका बता रहा हूं। सबसे पहले वन नाइन सिक्स सेवन आप लिख दो, इसके बाद वन के बाद क्या दे दो आप, पॉइंट दे दो। देखो स्क्रीन पे आपको दिखेगा फटाक से। तो हमने वन, हमारा आंसर आया था वन नाइन सिक्स सेवन। तो हमेशा ऐसे ही करो, हमेशा ऐसे ही, फाइनल में ऐसे ही करना है। जो भी फर्स्ट डिजिट होगा उसके बाद डेसिमल दे दो, तो one point nine six seven into जो भी डेसिमल के पहले नंबर था, यहाँ डेसिमल के पहले नंबर कितना था, फाइव था, इसको हमने रेस टू में टेन रेस टू फाइव लिख दिया। तो ये हमारा टोटल वेलोसिटी का जो हमें नंबर्स बड़ा सा मल्टीप्लीकेशन करना था उसका आंसर आ गया one point nine six seven into ten raise to five. और वेलोसिटी का जो यूनिट होता है मीटर पर सेकंड। जैसे ऐसे ही लिया मैंने, मुझे तो मल्टीप्लीकेशन सिखाना था गाइस। ओके देखो जैसे जैसे फटाफट करोगे ना, मेरे लिए तो बहुत फटाफट कर सकता हूं मैं इसको वैसे ही, क्योंकि मैंने बहुत बार किया है ना, तो इसीलिए आपके पास आपके सामने फर्स्ट टाइम आ रहा है। अब अगर आप रूल्स और रेगुलेशन को समझ लोगे तो आप बड़े बड़े मल्टीप्लीकेशन को बहुत फटाफट फटाफट कर लोगे। सो गाइस ये हमारा वेलोसिटी का फाइनल आंसर है। क्या यूज करके, log और एंटी log, मतलब लॉगरिथम टेबल को यूज करके हमने फाइंड किया। अब गाइस चलते हैं एक और क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेते हैं आपके लिए। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मान लो एक्सेलरेशन का हमारा ये आंसर आ रहा है forty three point five two into six point three two one. इसको हमें हमें मल्टीप्लाई करना है, बट हमें मल्टीप्लाई log table use करके करना है। तो सबसे पहले काम क्या करेंगे, सबसे पहले multiplying log on both side, दोनों साइड हमें क्या करना है, log को मल्टीप्लाई करना है। तो चलो मल्टीप्लाई करो log को, दोनों साइड log को मल्टीप्लाई करो फटाफट। बोलू, अब बोलू खुद सॉल्व करेंगे, अब कोई पी पी टी नहीं होगा, बोलू का हैंडराइटिंग बोलू जैसा ही है। तो दोनों साइड दोनों साइड log a, बोलू log a लिखना है। तो log a a equal log, दोनों को बस पूरे को ब्रैकेट में डाल देंगे, four three point five two multiply six point three two one bracket close. So guys अब देखो हमने log हटा दिया। अब log हम log table में जब देखेंगे, log table में जब हम देखेंगे तो log क्या हो जाएगा, अब निकल जाएगा, और हाँ जो मल्टीप्लिकेशन है मल्टीप्लिकेशन के कुछ से रिप्लेस हो जाएगा प्लस से। तो सबसे पहले हमारा काम है, बोलो क्या देखेंगे हम, characteristic.
Characteristic
तो यहाँ कैरेक्टरिस्टिक कितना होगा, One, क्योंकि पॉइंट के पहले जो डिजिट है वो टू डिजिट है, इसीलिए जो हमारा कैरेक्टरिस्टिक होगा वन होगा, तो वन पॉइंट।
one.
अब तैंतालीस को तैंतालीस को आप देखो, अब डायरेक्ट अब log मैं आपके सामने नहीं दिखाऊंगा, अब बोलू देख के सॉल्व कर रहा है। तैंतालीस तैंतालीस का हॉरिजॉन्टली हमें फाइव में देखना, बोलू कितना है, Six three eight five.
Six three
But अभी बोलू आपने जल्दबाजी कर दिया, आपको टू प्लस भी करना है, तो बोलू फटाक से, तो फटाक से देखो बोलू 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 पूरा सॉल्व कर रहे हैं, हम डायरेक्ट ही लाइव बोलू से सॉल्व करवा रहे हैं। सो, देखो फोर्टी थ्री का फाइव में हमने देखा, then again जो टू है वो मेन डिफरेंस है, तो टू मेन डिफरेंस में कितना दिया है बोलू फटाक से टू, तो प्लस करो, ये हो जाएगा हमारा six three eight Seven, तो एट सेवन वहां सही किया जाए, करेक्ट किया जाए बोलू एट सेवन।
Eight seven.
देखो लाइव आज बोलू से करवा के डायरेक्ट बोलेंगे, बोलू आज आ गया बोलू को सॉल्व करने, बोलू आज लास्ट में मुझे बताएगा कैसा लगा। ये हो गया हमारा six three eight seven. Then बोलू मल्टीप्लीकेशन की जगह क्या आ जाएगा प्लस। अब पॉइंट के पहले कितना डिजिट है बोलू, एक वन डिजिट था, वन माइनस वन जीरो, तो कैरेक्टरिस्टिक कितना हो गया जीरो।
Eight.
अब सिक्सटी थ्री का टू के वन मतलब sixty three horizontally two vertically, जो जहां कट होगा वो नंबर कौन सा है बोलू फटाक से बताओ वो नंबर कौन सा है। सिक्सटी थ्री का second sixty three horizontally and two हमारा क्या वर्टिकली, तो जहां जो दोनों कट होगा वो नंबर कौन सा है, तो eight zero zero seven.
Eight zero zero seven.
Okay, और लास्ट में जो वन है उसको किसमें देखेंगे बोलू, मेन difference में, तो कितना है बोलू फटाक से बताओ, One.
Mean one.
तो ये हो गया हमारा टोटल, हम वन को जो मेन डिफरेंस है वन को मेन डिफरेंस में देखेंगे और वन का मेन डिफरेंस वन ही आया, तो हमारा प्लस करके कितना आ जाएगा एट जीरो जीरो एट। अब हम ये सभी का क्या करेंगे, प्लस करेंगे, बोलू फटाक से प्लस करके बताएंगे हमें कितना प्लस आया, जल्दी।
Two point four
Two point four three nine five. तो ये गाइस ये हो गया हमारा log, ये बोलू ने आपके सामने log निकाल के दे दिया। अब हम करेंगे log a आ गया, अब log a हमें मिल गया है, आप सभी को पता है, वहां हम लिख देते हैं log a, log a। अब गाइस log equal की साइड जाएगा तो जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो एंटी log हो जाएगा, क्या हो जाएगा एंटी log। तो फटाक से एंटी log, log equal के इस साइड जाएगा तो एंटी log हो जाएगा, और log को ऐसे लिखना नहीं है बोलू, बोलू आप गलत लिख रहे हो, ए लिखो। So guys a equal to anti log और ब्रैकेट में आ जाएगा हमारा two point four three nine five. So अब एंटी log में हम पॉइंट के बाद वाला नंबर एंटी log में देखेंगे, किसमें देखेंगे, एंटी log में। तो same forty three horizontally, forty three और हॉरिजॉन्टली, फटाक से आपको log table में, आपको भी log table में मेरे साथ देखते जाना है।
two seven four eight.
Two seven two seven four eight, और जो फाइव है वो किसमें देखेंगे, मेन डिफरेंस के अंदर, तो मेन डिफरेंस में फाइव देखा जाए
Three.
Three, so three. तो ये हमारा टोटल हो गया two seven five one, two seven five one. So ये हो गया two seven five one. So मैंने क्या गाइस, मैंने क्या बताया था सबसे पहले, अब Antilog, आपने Antilog के अंदर देख लिया, फाइनल क्या करो, स्टार्टिंग जो पहला डिजिट है उसके बाद डेसिमल दे दो, तो डेसिमल भोलू ने दे दिया। इसके बाद जो हमारा पॉइंट के पहले ऊपर टू था उसको किसमें देना है, टेन रेस टू कितना हो जाएगा, टेन रेस टू टू। भोलू, और एक्सेलरेशन का जो यूनिट होता है वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, metre per second square square. Okay, so Bholu ने आज एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन आगे लिख लो भोलू, एक्सेलरेशन। सो भोलू ने आज आपके सामने देखो लाइव सॉल्व करके दिखा दिया पूरी तरह से, और मुझे लगता है log table आप भी, तो इसीलिए आपको भी मैं एक होमवर्क दूंगा और होमवर्क देने वाला हूं, तो प्लीज आप वो होमवर्क देख लेना अच्छे से और मुझे कमेंट में लिखना। मैं देखूं कितने लोग भोलू की तरह स्कॉलर होके फटाफट फटाफट सॉल्व करके कमेंट में लिखे कि सर। तो गाइस ये है आपके लिए होमवर्क, इसको मल्टीप्लाई करके यूजिंग log table, कैल्सी से मत करना, कैल्सी तो, तो कोई भी फटाक से कर लेगा, log table का यूज करके आपको कमेंट में लिखना है कितने लोगों ने किया है। सो गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, चैनल को लाइक कर देना फटाक से, अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक करना और वीडियो को शेयर करना, अगर अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करना, एंड चैनल को अगर अभी तक आपने subscribe नहीं किया तो प्लीज चैनल को subscribe करना, एंड सबसे बड़ी बात गाइस अपना ध्यान रखना। जय हिंद दोस्तों।